क्या कहता है? थिन convex lens, ये भी बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा क्वेश्चन है। Of focal length 25 centimetre is cut into two pieces 0.5 centimetre above the principal axis. The two part is placed, top part, sorry, top part is placed at 0, 0। गौर से देखिएगा, कहता हमारे पास ये एक convex lens था, convex lens था, ये मान लेते हैं, हम्म, कुछ इस तरीके से, कुछ ऐसा हमने एक convex lens मान लिया। ये इसका प्रिंसिपल axis है। समझिएगा बेटा क्या हो रहा है। हमने इसको कट कर दिया यहां से, हमने इसको कट कर दिया यहां से, कितने डिस्टेंस ऊपर से? 0.5 सेंटीमीटर। समझे? प्रिंसिपल axis क्या था? ये वाला। अब कहता कि हमने क्या किया, इस ऊपर वाले पीस को जो कट किया है, मैं नीचे वाला पीस हटा दूं, ऊपर वाले पीस को जो कट किया है ये हमने प्लेस कर दिया ओरिजिन पे। ये हमने कहां प्लेस कर दिया बेटा? ओरिजिन पे। तो this is origin. Object कहां रखा गया है? माइनस फिफ्टी पे, minus fifty comma zero. Principal axis कौन सा है बच्चों? गौर से देखिए, प्रिंसिपल axis कौन सा है? मैं इसको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं। ये मेरे पास प्रिंसिपल axis. तो ऑब्जेक्ट की वैल्यू क्या हो गई? प्रिंसिपल axis के लिए हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना हो गया? प्रिंसिपल axis के लिए हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमारे पास हो गया बच्चों 0.5 mm। ये बात समझ में आई? जितनी ऊपर से कट किया गया था सेंटीमीटर, माय मिस्टेक, सेंटीमीटर। यहां तक थोड़ा ध्यान से समझिए। ऊपर से कट किया, प्रिंसिपल axis वही रहा, टॉप पार्ट को जिस जगह पर रखा गया उसका नाम था ओरिजिन, और उस पॉइंट का नाम था ओरिजिन, और जो ऑब्जेक्ट है वो उसी लाइन के अलोंग पड़ा है माइनस फिफ्टी कॉमा जीरो पे। इमेज कहां बनेगी? अगर u हमारे पास माइनस फिफ्टी है which is equal to two F, तो v भी कहां बनती है? टू एफ के ऊपर। तो इमेज कहां बनेगी बेटा? इमेज का जो y x coordinate है वो क्या होगा? 50। अगर हमारे पास u and f दोनों बराबर हैं, अगर हमारे पास u and f दोनों बराबर हैं तो हाइट ऑफ इमेज क्या होगी बेटा? Minus of height of object, minus zero point five. तो वो कहां बनेगी? इमेज कहां बनेगी बेटा? प्लीज ध्यान देंगे, इमेज बनेगी माइनस जीरो पॉइंट फाइव बिलो। तो इस पोजीशन पे आकर इमेज बनेगी। अब इसका y axis से डिस्टेंस कितना होगा? ये x axis था बेटा, ये y axis था, अब ये कोऑर्डिनेट तो 50 है, बट एक्स एक्सिस से इसका डिस्टेंस कितना हो गया बेटा, ये 0.5, ये 0.5, तो इसका कोऑर्डिनेट क्या हो गया, 1 सेंटीमीटर डाउनवर्ड माइनस 1 सेंटीमीटर बेटा। तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे, 50 कॉमा माइनस 1 सेंटीमीटर। गौर से देखिए, फिर से सुनिएगा अगर आपको डाउट हो, है ना। इस लेंस को कट किया, ये ओरिजिन पे है, ये ऑब्जेक्ट है, but this is principal axis. Principal axis ये है तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमारे पास 0.5 की तरह काम करेगी। तो इमेज कहां बनेगी, प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे, क्योंकि जब ऑब्जेक्ट 2F पे होता है तो इमेज भी 2F पे बनती है, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज। तो 0.5, 0.5 नीचे, 0.5 प्लस 0.5 हो गया 1, तो कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे minus fifty comma minus one. It was a tough question, question number 41, 49। काफी बच्चे इसमें जो है प्रॉब्लम फील करते हैं। आई होप आपको समझ में आया हो। अगर आया है बेटा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।